हेलो फ्रेंट्स सर्दियों के लिए मैं आपको आज एक ऐसी टोर्मेट बताऊंगी जो आपने अभी तक किसी भी यूटूब पर नहीं देखी होगी बहुती सॉप्ट और देखने में बहुती सुन्दर एकदम ओनलाइन टोर्मेट जैसी लगती है तो बहुती सुन्दर तरी तो डाउसा और ये आप इसकी कर लेंगे हम कुटें जाएगी बहुती बड़े की व जाएगी कह एक पीसी का्ठ कटे लिए है और इसकी लेंद ठाफ साहरे छेए हैं इस तरय के से मैंने इसकी कटिंग करे लिए सारे पीसे मैंने पूरे लूर मैया से जितने निकल इसारे के माप के pieces cut कर लिये हैं पूरे lower में से आपको pieces cut कर ले ले ला है और इसी के नाप के आपको कोई भी अस्तर ले ले लेना है आप साड़ी सूट किसी में भी अस्तर ले सकते हैं अब देखिए उल्टा रखेंगे अस्तर और उसके उपर रखेंगे अपना man fabric मतलब अंदर की side द stitch कर देना है तो यह देखिए machine पर भी हम आपको silker बताते हैं तीन side से हमें sly लगा देनी है यह देखिए तीन side से sly लगा देंगे और एक side से रखेंगे open यह देखिए इसी तरीके से दूसरा भी तयार करेंगे तो उपर हम अपना man fabric रखेंगे और नीचे रखेंगे अस्त सी कतरन है यह form के seat बगेरा है blouse के कपड़े हैं तो मतलब आपको इसमें soft वाली कतरन का यूज करना है अगर आपके पास कतरन ना हो तो जो पुरानी पिलो होते न उसकी भी आप निकाल सकते हैं जो soft eyes होते हैं उनके फर आप निकाल सकते हैं पुरानी हो गई हो तो यह इस त पास कॉटन है थो आप कॉटं की जिएगा यह देखे इस तरीके से इसी से में भरेंगे करी कैसके देखिए कैसे बढ़ना है इस तरीके से हलक आसा एकदम अंदर जब हाट डालेंगे तो मतलब पूरे पर इस तरीके से फैला देंगे फैलाते हुए और यहां से सिलाई लगा देंगे इसी तरीके से हम दूसरा भरेंगे और इस तरीके से हाँ से फैला दिया है जितना मतलब ज कैसे सिलाई लगानी हैं अपनैसाब से कोई भी डिजान गी सिलाई निए लगा सकते हैं, इस तरीके से क्रॉस बना दिया है और एक बात को आपको याद रखना है कि आप जब इसमें कत्रन भरें या फिर रोई भरें कुछ भी भरें तो उतना ही भरना है कि हमारी आसानी से इस पर सिलाई लग सके यह दिखिए, दो हमारे बनका ready हो गए हैं, कितने soft हैं, अभी कितने प्यारी लग रहा हैं, जब इसके पूरी डोर्मट बनेगी ना, तो आप मतलब देखना बहुत ही सुन्दर लगती है, यह दिखिए, कितने प्यारी लग रहे हैं, और कलर भी एक तम खिल के आ गया है, तो इसी तरीके से हमें सारे pieces ready कर लेनी है, तीन सैट से हमें सलाई लगाएंगे, और एक साइड ओपन लखेंगे, और फिर इसमें कतरन फिल करके ready कर लेना है, तो दीखिए, हमने सारे pieces को ready कर लिया है, सारे pieces आपको सेम तरीके से सिलना है, और सिलना भहुती असान है, अगर को बनाए है आप 4-4 पीसिस की वे बना सकते हैं लगा-देंगे तो इसी प्रोसे से हमे तेन इन तीन पीसिस को रखना है है लगा देना है तो ये 3-3 पीसिस की आ आर na लेर बना बहुत ही आराम से इस पर सिलाई लग जाती है कहीं आपको कोई भी दिकत नहीं आएगे सिलने में और बहुत Aí प्राइब कर लोगा वर बहुत ही जल्दी वन जाती है फ्रेंटस बिल्कुल भी आपको इसमें टाइम नहीं लगएगा बनाने में इस तरीके से हमने सारी तीन तीन पीसिस को जोड़कर इस्टिप रेडी कर ली है यह देखिए सारी रेडी हो गई है बहुत ही प्यारी लगती है जब आप बनाएंगे ना तो फ्रेंड्स आपको मन खुष जाएगे यह बहुत ही सु उक्ते हैं हैं अंदर की साइड आप शलाई चाहें तो डबल लागा सकती है मैंने इस तुम पर प्रतेक में डवल सलाई लगाई है ताकि हमारी काफी जाटिस बनाते आ था काफी मजबूती सी बनाना चाहिए थाकि हमारोंरी काफी लंभी छले यह देखिए इस तरीके से हम ज्विंट करना है तो बहुत यासानी से प्रेंट नachen और भॉश बहुत कोई भी गण है और बहुत करना可ुषcem जब क्रॉस बनाये तो आपको कोई भी तिकट नहीं अब say a बनाने में लुज कर लिए तो दफिक यह इक कमा इसполож han सॉप्ट गुद गुदा हमारा डॉर्मेट बनने वाला है अब यह देखिए पिछे से इस तरीके का चाप कभी हुआएगा सारे इस तरीके से हमारे जोंट अभी दिख रहा है तो नीचे से हमें किसमें अस्तर भी अटेच करेंगे और प्यारा सा बॉर्डर भी लगाएंगे अभी देखिए इस तरीके से हमने पीछे साइट से प्रतेक स्ट्रिप के नीचे डवल डवल सलाई लगाई है तो काफी मजबूती से मैंने इसको बनाया है यह मेरे पास एक साड़ी की साटन की जो लैस होती ना वो इस तरीके से रिविन सा रखा था तो हम इसी का इसमें प इसमें रख देना है और करीब तीन से चाड़े तीन इंच तक इस तरीके से चारों साइट से हमने इसमें कपड़ा एक्स्टर लिया है और चारों साइट से लगा देंगे पिन और पिन लगाने के बार और इसकी चारों साइट से किनारे पर सिलाई लगा देंगे इस तरीके तो अब हम इस पर सिलाई लगाते हैं, चारों साइड से हमने लगा ली है सिलाई, और यह दिखे, पूरे पर सिलाई लगा दे हैं, तो अच्छे से इसमें फिक्स हो गया है, कहीं भी आपको खिचेगा हैं, लेगा नहीं, आप देखिए, नेक्स्ट क्या करना है, कि अब जो हम अगर आपको यह वाला ट्राइ करना है, तो यह वाला तरीका भी आप ट्राइ कर सकते हैं, इस तरीके से कॉर्णर फोल्ड करेंगे, और चारों साइड से इस पर यह वाला बॉर्डर लगा देंगे, तो दीखे, बॉर्डर लग गया है, आप देखिए क्या करना है, अब दे बहुती प्यारा सा हमारा黄 मौन कर रेडी हो गया है तो सर्दियों में इस तरीके से अप स्ञ प्रंट असल स्चा आँछे से से कार्पेट13 बना सकते हैं इस की लेंद है 34 इंच तो इसकी एक लोवर में आप बहुत एच्छे साइज का बना सकते हैं यह कितना प्यारा लगता है देखिए आपको जूम करके बताते हैं बहुत प्यारा कलर लगता है और इस तरह के से आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आप चाहें बॉ तब आप फिल कर पाएंगे बहुत ही प्यारा लगता है यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है और जो पतली पतली सॉप्ट सी कत्रण है वह आप इसमें फिल कर सकते हैं या फिर आपके पास कोई भी पुराना प्लो पड़ा हो जो आप यूज न करती हो उसकी आप कोटर नि Interers نगे मिलते हैं और हम पुराने लोवर से ही बहुती प्यारा साफ डोर्मैड बना असकते है और यह जों लोर होते ना ना तो इन इनके color आते है तो कि इस तो बहुत ही प्यारी लगते हैं और काफी कलर प्रिंटेस में अच्छी रहती हैं वह सौप्ट होती है तो बहुत अच्छा ही का आप इससे कारपेट बना सकते हैं तो एक दम फ्री का आइडिया है फ्रेंट्स एक भी रुपाई आपका खर्श नहीं होगा और प्यारा स सॉप्ट सी प्यार ऐसी डॉर्मेड बना सकते हैं मैठने के लिए तो आइडिया अच्छा लगाओ तो चैनल को जरूर सस्क्राइब करना कमेंट करके जरूर बता है निएडियो में मिलेंगे निवा आइडिया के साथ थैंक यू